देख रहे हैं Young Bites में फ़हीम अहमद। एक बार फिर से है कि मौसम ने तेवर बदले हुए हैं और इस बीच हमने मुनासिब समझा कि जो कल एडवाइजरी आई थी मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट की तरफ से, इस वक्त मैं मौजूद हूँ मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट सेंटर श्रीनगर के अंदर और यहाँ पर डॉक्टर मुख्तियार से हमने बात की, क्या कुछ उनका कहना है। उनका यही कहना था कि जो यहाँ पर मौसम ने करवट एक बार फिर से बदली है, फर्स्ट में जो है तब मौसम बदलेगा और उसके साथ साथ बालाई इलाकों में बर्फ़बारी भी इस बार हो सकती है और साथ ही साथ जो हैवी रेनफॉल होने की चांसेस है। मज़ीद क्या कुछ उनने कहा आप तक पहुंचाएंगे इस रिपोर्ट में, आप बने रहिए Young Bites के साथ।
बहुत बहुत शुक्रिया। देखो, ऑलरेडी फोरकास्ट है, खासकर आज आफ्टरनून से जो है मौसम जो है बिल्कुल करवट लेगा और लगभग ये जो एक्टिविटी है ये लगभग 30 तारीख दोपहर तक रहने के चांसेस हैं। और कुछ एक जगहों पे जो है थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग, बारिशों के साथ साथ हल्की से लेकर दरमियाना दर्जे की बारिशें, पहाड़ी इलाकों में हल्की बर्फ़बारी और ख़ासकर 28-29 को जो है मौसम हैवी बारिशों के भी चांसेस हैं। कुछ एक जगहों पे दरमियाना दर्जे की बारिशें, थंडरस्टॉर्म, लाइटनिंग, गस्टी विंड्स, कुछ एक जगहों पे हेल स्टॉर्म खासकर आज भी चांसेस हैं, 27 को भी चांसेस हैं और पहाड़ी इलाकों में जो है बर्फ़बारी के इम्कानात हैं। और ये सिलसिला जो है लगभग 30 दोपहर तक रहने के चांसेस हैं। फिर उसके बाद जो है वेदर में बेहतरी आएगी और लगभग जो फर्स्ट वीक ऑफ मई है, लगभग 6 मई तक जो है वेदर अमूमन ड्राई रहने के चांसेस हैं। जी बिल्कुल, 28-29 को जो है कुछ एक जगहों पे हैवी बारिशों के भी चांसेस हैं, खासकर साउथ कश्मीर के कुछ एक ज़िलों के अंदर और इसी तरह डिस्ट्रिक्ट रामबन और जो जम्मू के खासकर डिस्ट्रिक्ट डोडा के अंदर भी जो है हैवी बारिशों के इम्कानात हैं। तो कुछ एक जगहों पे जो है नदी नालों में पानी जो है बढ़ सकता है, टेम्परेरीली वाटर लेवल राइज होगा, खासकर झेलम और उसके जो ट्राइब्यूटरीज हैं। बाकी जो लोकल नदी नाले हैं उनमें भी जो है पानी की सतह जो है थोड़ा सा बढ़ सकता है। और फार्मर्स के लिए फ़िलहाल आज से ही हमने एडवाइजरी दिया है कि किसी भी किस्म का दवा पाशी वगैरह ना करें और मौसम जो है जैसे ही बेहतर होता है, खासकर 30 दोपहर के बाद, फिर फर्स्ट से जो है वो फिर से रिज्यूम कर सकते हैं। बाकी बर्फ़बारी पड़ सकती है कुछ एक जो पहाड़ी इलाके हैं, खासकर जोजिला या राजदान पास, सिंथन टॉप, मुगल रोड या साधना पास, इन सारे जगहों पे जो है फिर से बर्फ़बारी के चांसेस हैं। तो ये जो सारे हायर रिस्क के रोड्स हैं ये फिर से मुतासर हो सकते हैं। तो टेम्परेरीली ट्रैफिक जो है डिस्ट्रप्शन हो सकता है, खासकर 27 से लेकर 29 तारीख तक। जी बिल्कुल, देखो नदी नालों के आसपास जो भी लोग रहते हैं वो अपना जो एक्टिविटीज़ हैं उसको थोड़ा सा कम करें और अननेसेसरीली ना जाएं। बाकी पहाड़ी इलाकों के अंदर भी जो वेदर एडवाइजरी है, साथ साथ में जो ट्रैफिक एडवाइजरी भी रहता है ट्रैफिक डिपार्टमेंट की तरफ से, उसको पूरी तरह पालन करें और जब तक मौसम साजगार ना हो तब तक जो है किसी भी किस्म का आवाजाही ना करें। बाकी जम्मू श्रीनगर नेशनल हाईवे के अंदर भी जो है कुछ एक जगहों पे लैंडस्लाइड, शूटिंग स्टोन्स हमेशा होते रहते हैं और जब भी बारिशें होती हैं तो और ज़्यादा चांसेस बढ़ते हैं लैंडस्लाइड्स के या मड स्लाइड्स के। तो बिल्कुल मौसम को देख के ही कमिंग 1-2 दिन या 3 दिन तक जो है जब तक ज़रूरी ना हो ट्रैवल ना करें और मौसम जब तक साजगार ना हो तब तक जो है किसी भी किस्म का अननेसेसरी ट्रैवल ना करें। बिल्कुल देखो, मार्च अप्रैल में जो है ये वेटेस्ट मंथ यहाँ पे देखा गया है और ख़ासकर मार्च और अप्रैल, तो अप्रैल का जो लास्ट वीक है इसमें बारिशें के इम्कानात ऑलरेडी फोरकास्ट भी है। तो पहले भी इससे पहले भी जो है वेटेस्ट मंथ होते हुए क्लाइमेटोलॉजिकली, तो इस बार भी जो है बारिशें होने बीच बीच में कभी कभार क्या होता है कि कभी कभी थोड़ा सा ड्राई रहता है मार्च का महीना या अप्रैल का महीना, तो वो बीच बीच में रहता है। लेकिन ओवरऑल जो है क्लाइमेटोलॉजिकली अगर हम देखेंगे तो वेटेस्ट मंथ जो है यहाँ पे देखा गया है, खासकर अप्रैल या मार्च और अप्रैल और मई में भी जो है बारिशें, थंडर शावर या थंडर स्टॉर्म एक्टिविटी ये जो है थोड़ा चलते रहता है। देखो, एहतियात बिल्कुल बरतना चाहिए, खासकर नदी नालों के अंदर भी या बाकी जो वाटर बॉडीज़ हैं, खासकर डल लेक के अंदर, वुलर लेक के अंदर या बाकी जो लेक्स हैं जिसमें बोटिंग वगैरह करते हैं, टूरिस्ट्स आए हुए हैं अलग अलग जगहों से, तो बिल्कुल जब भी मौसम करवट लेता है किसी भी किस्म का बोटिंग वगैरह ना करें, क्योंकि किसी भी किस्म का हादसात ना हो। और साथ साथ में थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग के भी काफ़ी ज़्यादा इंसिडेंट्स होते हैं, खासकर जो पहाड़ी इलाकों में जो लोग रहते हैं, खासकर डिस्ट्रिक्ट कुलगाम, शोपियान या अनंतनाग के जो बालाई इलाके रहते हैं, इसी तरह डिस्ट्रिक्ट रामबन या रियासी, राजौरी की अगर हम बात करेंगे तो ये सारे जो है थंडर स्टॉर्म लाइटनिंग प्रोन area से इन जगहों पे जो है पहले भी डेथ्स हो चुके हैं। तो लोगों को जब भी वेदर या वेदर एडवाइजरी या मौसम जब भी करवट लेता है थोड़ा सा एहतियात बरतने की ज़रूरत है और जब तक मौसम साजगार ना हो तब तक जो है किसी भी किस्म का ऐसे मेजर एक्टिविटी, खासकर जो अभी खेतों के अंदर भी काम करें, सबसे ज़्यादा लाइटनिंग इंसिडेंट जो है खेतों के अंदर होते हैं या पहाड़ी इलाकों के अंदर रहते हैं, तो लोगों को ओवरऑल जो है थोड़ा एहतियात रखने की ज़रूरत है।